नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रवाल Sharmaji Technical से और हम करने जा रहे हैं Detailed Review you, Yu Yuphoria का। आ, इस फ़ोन को यूज़ करते हुए हमें काफ़ी दिन हो गए हैं। फ़ोन हमें मिला था 6 जून को और आज 14 जून हो गए हैं, लगभग 8 दिन हो गए हैं मुझे फ़ोन को यूज़ करते हुए। फ़ोन को एज ए प्राइमरी फ़ोन की तरह मैं यूज़ कर रहा हूँ पिछले सात आठ दिन से। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है मैं कहूँगा। जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। इस Video में हम Detailed Review करने जा रहे हैं। इसकी अनबॉक्सिंग हम कर चुके हैं। अगर आप अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं इसकी तो आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में Video का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। Yuphoria की स्पेसिफिकेशंस, अनबॉक्सिंग, कंटेंट की हम बात कर चुके हैं तो उसकी बात हम नहीं करेंगे। अब हम बात करेंगे यहाँ पर Detailed Review की कि फ़ोन की परफॉर्मेंस किस तरह की है, जो कि हमने पिछले 8 दिनों में चेक की है। बात करते हैं फ़ोन के डिज़ाइन की। जो फ़ोन का डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया गया है। पीछे एक सेट रिंग दी गई है जिसे Yuphoria सैटर्न रिंग बोलता है। फ़ोन की प्राइस और अवेलेबिलिटी की बात करते हैं। फ़ोन की जो प्राइस है वो लगभग 7000 के करीब है, यानी कि 6999 रुपये। और ये जो फ़ोन है हर गुरुवार को, यानी कि बृहस्पतिवार, यानी कि थर्सडे को फ्लैश सेल के माध्यम से Amazon.in से मिलता है, जिसके लिए आपको पहले से रजिस्टर करना पड़ेगा। तो फ़ोन के अवेलेबिलिटी के बारे में बात हो गई, फ़ोन की प्राइस के बारे में बात हो गई, फ़ोन की स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। अब स्पेसिफिकेशन की बात करें तो फ़ोन के अंदर दिया गया है 1.2 गीगाहर्ट्ज़ का quad core quad core processor, जो कि कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री को सपोर्ट करता है। जो चिपसेट है वो स्नैपड्रैगन का 4110 चिपसेट है। फ़ोन के अंदर जो रैम दी गई है वो दो जी बी की रैम है। इंटरनल मेमोरी जो है वो सोलह जी बी की है। लगभग कितनी मिलती है वो हम आपको दिखा चुके हैं अनबॉक्सिंग Video में। फ़ोन का जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है वो है आठ मेगापिक्सल का, सॉरी फ्रंट फेसिंग कैमरा है वो है पाँच मेगापिक्सल का, जो कि फिक्स फोकस है। और जो रियर कैमरा है, यानी कि जो मेन कैमरा है, ये जो है ये आठ मेगापिक्सल का कैमरा है। फ़ोन की जो स्क्रीन है वो पाँच इंच की सेवन ट्वेंटी पी यानी कि सात सौ बीस पी एच डी की स्क्रीन है। आई पी एस डिस्प्ले है, यानी कि अगर आप किसी भी साइड के एंगल से देखते हैं तो आपको देखने में किसी भी तरह कोई परेशानी नहीं होगी। काफ़ी अच्छा व्यूइंग एंगल है इसका। फ़ोन की बैटरी की बात करें, फ़ोन में जो बैटरी दी गई है वो ल, वो है 2230 एम ए एच की बैटरी दी गई है। अगर मैं आपको बैटरी की परफॉर्मेंस दिखाऊं तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसका हमने एक अलग से भी Video किया है स्क्रीन कास्ट के द्वारा, जो कि आपको शो नोट्स में मिलेगा लिंक उसका, आप वो भी देख सकते हैं वहाँ पे जाके। एंड्रॉयड की बात करें तो इसमें एंड्रॉयड 5.0.2 है, जो कि साइनोजन बेस्ड है, साइनोजन 12 CM12 के ऊपर बेस्ड है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन मिलते हैं। लेकिन जो 12 है उसमें का प्योरली स्टॉक एंड्रॉयड का आपको परफॉर्मेंस मिलती है। ये 12S नहीं है, ये 12 है जो कि साइनोजन का है। आ, ये तो रही बात इसकी स्पेसिफिकेशंस की। आइए अब इसकी बात करते हैं हम परफॉर्मेंस की। दो जी बी रैम है तो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। हमें इस, हमने इसमें एक गेमिंग टेस्ट भी किया है, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा। स्क्रीन कास्ट के थ्रू हमने गेमिंग टेस्ट किया था, तो आप उसमें गेमिंग की परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं किस तरह की गेमिंग परफॉर्मेंस है। बात करते हैं कुछ, कुछ क्वेश्चंस की। कुछ दर्शकों ने मुझसे पूछा था कि इसमें दोनों सिम जो है वो फोर जी को सपोर्ट करती हैं या सिर्फ एक ही सिम है जो फोर जी को सपोर्ट करती है। तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि जो दोनों की दोनों सिम है, ये देखिए सिम वन है ये फोर जी को सपोर्ट करती है और जो सिम टू है वो भी फोर जी को सपोर्ट करती है। यानी कि आप फोर जी नेटवर्क या थ्री जी नेटवर्क दोनों सिम में यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही सिम में, में मिलेगा, ऐसी लिमिटेशन नहीं है, जो कि एक अच्छी बात है इस फ़ोन के लिए। ये देखिए सिम वन और सिम टू दोनों में आपको, देखिए ये सिम वन है और ये सिम टू है, दोनों में आपको एल टी कनेक्टिविटी मिलती है। फ़ोन की जो सार वैल्यूज़ हैं वो आपको बॉक्स में देख सकते हैं कितनी थी, और हम आपको यहाँ से भी दिखा देते हैं कि कितनी है इसमें। फ़ोन की जो सार वैल्यू वो काफ़ी कम है, यानी कि point four one eight zero है हेड में और पॉइंट सिक्स सेवन ज़ीरो है बॉडी में, तो काफ़ी कम सार वैल्यूज़ हैं। बात करते हैं गूगल एप्लीकेशंस की या चाइनीज़ एप्लीकेशंस की, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये साइनोजन कस्टमाइज्ड है, तो इसमें कोई भी चाइनीज़ ऐप नहीं है और ये स्पेसिफिकली इंडिया के लिए डिज़ाइंड है, तो इसमें तो बिल्कुल भी कोई चाइनीज़ ऐप नहीं है। हालांकि काफ़ी इसमें गूगल ऐप्स थी, जिस तरह की गूगल क्लाउड है, ड्राइव है, जीमेल है, Google app, Google Play Books, music. मुझे ये सब ऐप्स पसंद नहीं आती हैं, इसलिए मैं इन्हें डिसेबल करके रखता हूँ। मैं अपने हर वीडियो में कहता हूँ कि आप इन ऐप्स को डिसेबल कर सकते हैं या अनइंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे आपको इंटरनल स्टोरेज आपकी काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। अगर अभी रैम की बात करें हम, तो फ़िलहाल जो रैम है वो अवेलेबल है, आप देख सकते हैं सात सौ पचानवे एम बी रैम अवेलेबल है दो जी बी में से। ऐप्स में कितनी रैम यूज़ हो रही है, सिस्टम में कितनी ऐप रैम यूज़ हो रही है। चलिए और बात करते हैं हम इसके लैंग्वेज सपोर्ट की। तो ये लैंग्वेज काफ़ी काफ़ी लैंग्वेजेस सपोर्ट करता है। अगर मैं अपने पेज की बात करूं, जो मैं पेज यूज़ करता हूं, उसमें काफ़ी लैंग्वेजेस का सपोर्ट मिलता है हमें इसमें। तो लैंग्वेजेस काफ़ी सपोर्ट कर लेता है ये, रीजनल लैंग्वेज काफ़ी सपोर्ट करता है, आप देख सकते हैं इस तरह से।
कि मोस्टली मैं हिंदी में ही टाइप करना पसंद करता हूँ। अगर मैं मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ, अगर मैं लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ तभी मैं इंग्लिश में यूज़ करता हूँ। तो लैंग्वेज सपोर्ट भी दिया गया है इसमें। स्काइप कॉल की बात करें तो मैंने एक स्काइप कॉल करके देखा था और स्काइप कॉल में इसका जो माइक है वो यूज़ होता है। ऐसा नहीं है नूबिया जेड नाइन की तरह जिसमें माइक यूज़ नहीं हो रहा था स्काइप कॉल में, तो भी इसके लिए एक अच्छी बात है। कैमरा की परफॉर्मेंस मैं उम्मीद करता हूँ आप पहले ही देख चुके हैं। मैंने कैमरा के कुछ सैम्पल वीडियोस लगाए थे, एक रियर कैमरा से लिया था लो लाइट के अंदर सात आठ बजे के लगभग, और एक वीडियो मैंने बनाया था आठ हज़ार फीट की ऊंचाई पर जब मैं प्लेन में था, जयपुर से बेंगलोर आ रहा था, तो रास्ते में वो वीडियो बनाया गया था। हो सकता है आपने वो देखा हो, सौ से ज़्यादा लोगों ने वो वीडियो देखा है, जो कि बहुत ही आठ से नौ हज़ार की ऊंचाई बनाया गया था, और जब तक उसने लैंड किया तब तक मैंने उसको बनाया गया था। उसके कैमरा सैंपल के नोट्स आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप चेक कर सकते हैं वहाँ पे। यूज़र इंटरफेस की बात करें तो बिल्कुल स्टॉक इंटरफेस है, जिस तरह से गूगल फाइव पॉइंट गूगल 5.0.2 का इंटरफेस है उसी तरह का इंटरफेस है। इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई और लॉन्चर करने की लॉन्चर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, यही काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको ऐप ड्रॉअर मिलता है नीचे की तरफ, आप यहाँ पर सारे ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं और आप यहाँ से यूज़ भी कर सकते हैं डायरेक्टली। अगर आप चाहें तो उसको स्क्रीन पर भी ला सकते हैं, नहीं तो अंदर भी रख सकते हैं। बेंच मार्किंग स्कोर की बात करें तो हमने इसमें बेंच मार्किंग स्कोर टेस्ट किया है, आपको मैं दिखा देता हूँ। बेंच मार्किंग स्कोर हमने हालांकि आज ही टेस्ट किया है इसमें, तो काफ़ी ऐप्स पहले से इसमें हमने इंस्टॉल कर रखी थी। रैंकिंग जो है वो काफ़ी नीचे की तरफ थी, क्योंकि एक मिड सेगमेंट का फ़ोन है, हाई एंड फ़ोन नहीं है। चलिए हम एक बार फिर से इसको टेस्ट कर लेते हैं। आइए उससे पहले आपको एक बार फिर फटाफट से दिखा देते हैं स्पेसिफिकेशन जो कि बताई गई थी। 5.0.2 है, 64 बिट का है, Qualcomm 410, Snapdragon, HD resolution है, 8 मेगापिक्सल कैमरा है, IMEI numbers हैं, रैम अवेले रैम जो है टोटल 1890 है, जिसमें से 399 अभी अवेलेबल है। इंटरनल स्टोरेज लगभग ग्यारह पॉइंट पचानवे जी बी मिलती है आपको इसमें। ये सीपीयू के बारे में दिया गया है, 4 कोर यानी कि क्वाड कोर है, क्वालकॉम का दिया गया है, और DPI है 320, 8 मेगापिक्सल, और, और ये कुछ सेंसर्स दिए गए हैं, direction sensor, G sensor, accelerometer sensor. चलिए हम एक इसको और फिर से एक को टेस्ट कर लेते हैं इसमें। जब तक ये टेस्ट होता है हम इसमें Pros and Cons की बात कर लेते हैं, यानी कि इसकी क्या कमियां हैं और क्या खूबियां हैं। खूबियों की बात करूं तो सबसे पहली खूबी आती है प्राइस पॉइंट की। सात हज़ार रुपये में आपको ये अवेलेबल है, जिसमें कि दो जी बी की रैम, सोलह जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिल रही है, और जो एंड्रॉयड लॉलीपॉप है वो आपको स्टॉक मिल रहा है, यानी कि सी एम ट्वेल्व जो है वो एंड्रॉयड लॉलीपॉप के ऊपर बेस्ड है।
तो बहुत ही बड़ी खूबी है ये इसके लिए। प्राइस पॉइंट, एंड्रॉयड, दो जी बी रैम, सोलह जी बी मेमोरी, आठ मेगा पिक्सल का जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छा है। पिक्चर्स मैंने काफ़ी काफ़ी यानी कि कम से कम मैं 600 से 700 पिक्चर्स इससे ले चुका हूँ। मेरी पर्सनल पिक्चर्स भी हैं, कुछ प्रोफेशनल पिक्चर्स हैं जो मैं आपसे शेयर करूँगा, आ, या फिर इस Video के एंड में, Video के एंड में मैं ऐड भी कर सकता हूँ, आप देख लीजिएगा उसे। तो कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बात करते हैं इसके फ्रंट फेसिंग कैमरा की, तो फ्रंट फेसिंग कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। मैंने इसे लो लाइट में और नॉर्मल सनलाइट में भी पिक्चर्स ली हैं, हालांकि ये इसमें कोई फ्लैश नहीं है आगे की तरफ इन इन फोकस एम टू की तरह, लेकिन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है इसका। कैमरा की बात हो गई और बात करते हैं हम इसकी बैटरी लाइफ की। बैटरी बैकअप जिस तरह से मैंने आपको दिखाया, काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप है। अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं, यानी कि एक से दो घंटा फेसबुक यूज़ करते हैं, व्हाट्सएप यूज़ करते हैं और म्यूज़िक सुनते हैं ईयरफोन से, सिर्फ म्यूज़िक सुनते हैं एक से दो घंटे, तो आपको ये लगभग लगभग सोलह से सत्रह घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है आपको इसमें। तो बैटरी की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। बात करते हैं बैटरी के टेम्परेचर की, तो बैटरी का नॉर्मल टेम्परेचर अगर हम यहाँ से डी यू बैटरी मैनेजर से नोट करें तो बेंगलोर के टेम्परेचर में नॉर्मल वो 34 डिग्री के आसपास ही रहता है। अगर आप बाहर का टेम्परेचर देखें तो 21 डिग्रीज है, क्योंकि आज यहाँ पर बारिश हुई थी काफ़ी, टेम्परेचर बाहर का काफ़ी लो है। लेकिन बात करें 34 डिग्रीज की, जो कि बैटरी का टेम्परेचर रहता है। अगर हम इसमें हैवी यूज़ करते हैं, यानी कि Video देखते हैं कुछ देर के लिए, 15 से 20 मिनट के लिए, या गेम खेलते हैं, तो टेम्परेचर लगभग 40 डिग्री के आसपास पहुंच जाता है, उससे ऊपर नहीं जाता है इस टेम्परेचर में। लेकिन मैंने ये सेम चीज़ कही है, आप जब आप देखेंगे हमारा बेंच मार्किंग और गेमिंग Review, तो उसमें मैंने बैटरी के बारे में और कुछ बताया गया, लेकिन मैं फिर बता देता हूँ, अगर आप नॉर्दर्न पार्ट में रहते हैं तो टेम्परेचर 45 या 46 के ऊपर जा सकता है। तो अगर आप ये फ़ोन कंसीडर कर रहे हैं और अगर आप सोचते हैं कि सिर्फ एक टेम्परेचर ऐसा है जिसके कारण आपको ये लग रहा है कि ये फ़ोन लें या ना लें, तो आप Amazon से मंगवा लीजिए फ़ोन, आप उसको चेक कीजिए। 10 दिन का टाइम आपको Amazon देता है, अगर आपको 10 दिन में फ़ोन पसंद ना आए तो आप उसे रिटर्न कर सकते हैं। Amazon आपसे कोई भी सवाल नहीं पूछेगा। जिस तरह फ्लिपकार्ट, अगर आपने फ्लिपकार्ट का रिटर्न पॉलिसी यूज़ किया तो वो काफ़ी सवाल पूछते हैं। Amazon का ऐसा कुछ नहीं है, आप तुरंत से बस ऑनलाइन जाइए और वहाँ पर रिटर्न क्रिएट कर दीजिए कि मुझे रिटर्न करना है, बताइए कब लेने आए, वो लेने आ जाएंगे और आपको आपका पैसा वापस मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है Amazon की, यहाँ बता दूँ मैं आपको। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो गेमिंग में अगर आप मीडियम क्वालिटी में यानी कि मीडियम मीडियम सेटिंग में गेम को चलाते हैं एम एस एल्सफॉल्ट एट को, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हमने आपका Video Review दिखाया है, आप देख सकते हैं उसके शेयर उसके Review में, गेमिंग परफॉर्मेंस Review में। हालांकि जो Video प्लेबैक है ये 720 एच डी की स्क्रीन है, लेकिन फुल एच डी Video भी प्लेबैक कर सकता है और इसका जो कैमरा है वो फुल एच डी Video रिकॉर्ड कर सकता है। हमने काफ़ी Video इससे रिकॉर्ड किए हैं, मैंने जो Review Video किए हैं काफ़ी। अगर आपने यूफो नूबिया जेड नाइन मिनी का Detailed Review देखा है तो वो हमने इसी फ़ोन से किया था, जो कि काफ़ी अच्छा है। यानी कि टोटल लगभग छः जी बी के आसपास Video बना था उसका, थर्टी फाइव मिनट्स का, पैंतीस मिनट का Video, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी इसकी।
तो इस तरह से ये तो हो गई हमारी आ, इसकी Pros and Cons. अगर कमियों की बात करें तो इसमें एक फ़ीचर है डबल टैप टू वेकअप, जो कि फ़िलहाल इसमें काम नहीं कर रहा है। चलिए बेंच मार्किंग स्कोर मुझे लगता है पूरा हो गया है, तो मैं आपको दिखा दूं कि बेंच मार्किंग स्कोर इसे मिला है तेईस हज़ार छः सौ आठ। इसके स्कोर में डिफरेंस हो सकता है और जो Review करते हैं उसमें, क्योंकि हमने काफ़ी इसमें ऐप्स डाल रखी हैं और बैलेंस मोड में परफॉर्मेंस हुआ है, तो हो सकता है इसमें कम ज़्यादा हो, ठीक है। और आप चाहें तो अब जब आप फ़ोन लें तो आप खुद से भी इसको टेस्ट कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे तो हम इसमें बात कर रहे थे कि इसमें एक फ़ीचर है double tap to wake up. अगर आप उसे इनेबल कर देते हैं तो जब कोई कॉल आता है तो आपका जो फ़ोन है वो पूरा ब्लैंक हो जाता है, आपको रिंग सुनाई देती है, वाइब्रेशन आपको महसूस होता है, लेकिन जो स्क्रीन है वो वो ऑन नहीं होती है। इसलिए मैंने इसको डिसेबल कर रखा है क्योंकि वो अभी फ़िलहाल काम नहीं कर रहा है। हमने इसे रिपोर्ट कर दिया है यू यू की यू टीम को, ताकि वो अगले अगले रिलीज़ में इसे फिक्स कर सकें, अगले जो अपडेट आएगा साइनोजन का उसे फिक्स करें, क्योंकि ऐसा लगता नहीं कि वो हार्डवेयर का इशू है, क्योंकि जो सेम फीचर था वो वन प्लस वन में बहुत अच्छे से काम करता था। और भी कुछ फ़ोन है, कूल पैड है जिसने ये डबल टैप फीचर दिया है, फीकॉम पैशन सिक्स सिक्सटी है, उन्होंने भी डबल टैप टू वेकअप दिया है, लेकिन उसमें ऐसे कोई दिक्कत नहीं आ रही, लेकिन सिर्फ इसी में दिक्कत आ रही है। दूसरी जो दिक्कत है वो कुछ लोगों ने बताई है, लेकिन मैंने महसूस नहीं करी, जो कहते हैं कि जैसे कॉल हम डायल करते हैं और कान के पास में लगाते हैं तो जो स्क्रीन है वो अपने आप ऑफ नहीं होती है, यानी कि वो स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन रहती है। हालांकि हमने ऐसा महसूस नहीं किया है, हमने जितनी बार भी कॉल की है तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर ने काम किया है अपना, कान के पास लगाते ही इसकी जो है। आइए बात करते हैं इसकी एक और कमी जो मेरे नज़रिए से हो सकती है, लेकिन वो मैंने महसूस नहीं की, आप हो सकता है उसे महसूस करें, क्योंकि अगर आप भारत के नॉर्दर्न पार्ट में रहते हैं तो हो सकता है वहाँ पर फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो काफ़ी हाई हो जाए। हालांकि अभी जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल टेम्परेचर है बिल्कुल। अभी देखिए, अभी जो 20 मिनट का बीच में पॉज लिया था मैंने Video के, तो जो टेम्परेचर था वो बिल्कुल 30 डिग्रीज पे आ गया था, 35 से 30 डिग्रीज आ गया था। और जो बाहर का टेम्परेचर है वो 21 है, लगभग दो बज के आठ मिनट हो रहे थे और अब दो बज के तेईस मिनट हो रहे, तो लगभग 15 मिनट में टेम्परेचर फ़ोन का कूल डाउन हो गया। हमने इसे बिल्कुल स्टैंड बाय में रख दिया था। तो थर्मोस्टेट कूलिंग के मामले में तो सही है, लेकिन जब गेम गेमिंग परफॉर्मेंस की बात आती है या वीडियो रिकॉर्ड की बात आती है तो ये काफ़ी हाई हो जाता है। जैसा हमने बताया था आपको कि अगर वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो 10 मिनट से ज़्यादा का वीडियो इसमें रिकॉर्ड नहीं होता है। और जो आखिरी कॉन मैं बताऊंगा वो ये हो सकता है कि अगर आप नॉर्थ पार्ट में रहते हैं तो आप इसका टेम्परेचर जो है हो सकता है वो 49 क्रॉस कर जाए। मेरे टेस्ट में 49 के लगभग चला गया था। 10 मिनट का जब वीडियो बनाया था हमने, क्योंकि 10 मिनट के बाद ऑटोमेटिकली वीडियो क्लोज हो गया था, तो हो सकता है कि ये चला जाए। तो अब ये आपके ऊपर है कि आप किस तरह से इसे अपने ख़रीदने के या ना ख़रीदने के पॉइंट्स में रखना चाहते हैं।
तो ये तो हमारा, ये था हमारा यू यूरेका का Detailed Review और analysis, pros and cons, battery performance, camera sample आप देख चुके हैं और कुछ और सैम्पल्स मैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। और जो हमने इसका एक फोर जी टेस्ट किया था वो हम आपको इसमें दिखाई देते हैं। चलिए, हमने इसमें एक फोर जी टेस्ट किया था, मैं तुरंत से आपको इसी Video में दिखा देता हूँ ताकि अलग से आपको एक Video ना देखना पड़े। आ, लगता है मैंने इसमें से हटा दिया है। तो ये था हमारा Review Yu Yureka का। आप बताइएगा आपको Review कैसा लगा, अगर कोई कमी रह गई हो तो ज़रूर से आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कीजिएगा, क्या अच्छा लगा आपको Video के बारे में ज़रूर से बताइएगा। और Video को लाइक करना, शेयर करना और मेरे यूट्यूब चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा, जो कि मुझे मदद करेगा अपने यूट्यूब चैनल को चलाने के लिए और आपको इसी तरह Hindi में विस्तृत विश्लेषण यानी कि Detailed Review आपके लिए लेकर आता रहूँ और आपके प्रश्नों का जवाब देता रहूँ। तो आप फ़िलहाल मुझे काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल रहा है यूट्यूब में। मैं बता देना चाहता हूँ सभी दर्शकों को, अभी मेरे पास 90 यानी कि 90 सब्सक्राइबर हो चुके हैं और मेरा अभी तक का जो व्यू काउंट है वो लगभग 11,000 के पास में है, यानी कि 10,800 हो चुका है। तो लगभग 11,000 व्यूज़ मेरे वीडियोस को मिल चुके हैं। मैं और भी आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने और भी काफ़ी अच्छे Video रिव्यूज़ किए हैं। माइक्रोमैक्स टीवी का हमने Review kiya है, क्रोम कास्ट का हमने डिटेल में Review kiya है, आपको बताया है कि आप उसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, आप क्या-क्या उसे व्यू कर सकते हैं अपनी टीवी के साथ, कौन से कंटेंट आप यूज़ कर सकते हैं, कौन से कंटेंट आप व्यू नहीं कर सकते हैं। और आने वाले कुछ दिनों में हम टीवी सेकंड जनरेशन का भी व्यू करेंगे, Review करेंगे अपने माइक्रोमैक्स के टीवी के साथ में, और माइक्रोमैक्स के Detailed Review भी हम लेकर आएंगे आपके लिए, ताकि आप जान सकें कि अगर एक आप नॉर्मल टीवी लेते हैं तो आप उसे स्मार्ट टीवी कैसे बना सकते हैं। क्योंकि स्मार्ट टीवी की जो कीमत होती है वो लगभग 40 से 50 हज़ार रुपये होती है। अगर आप 20 से 25 हज़ार कोई टीवी लेते हैं तो आप उसे कैसे 2 से 3 हज़ार रुपये खर्च करके एक स्मार्ट टीवी बना सकते हैं। तो चलिए अब अब अभी के लिए हम आपसे विदा लेते हैं और अगले Video में हम लेकर आएंगे कुछ नई चीज़ आपके लिए। तो ज़रूर से याद रखिएगा, मैं फिर से कह रहा हूँ, ये याद रखिएगा, लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को subscribe करना, और ज़रूर से कमेंट कीजिए आपको क्या अच्छा लगा, क्या नहीं अच्छा लगा। कुछ पूछना चाहते हैं तो ज़रूर से पूछिए। हालांकि मैं बहुत बोलता हूँ, हालांकि किसी ने कमेंट नहीं किया कि आप बहुत ज़्यादा बोलते हैं, एक ही चीज़ को 2-3 बार बोल देते हैं। तो मैं कोशिश करूँगा अगले Video में इसको शॉर्ट करने की। हालांकि मेरे रिव्यूज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, बीस से बीस से तीस मिनट के लगभग, हालांकि कई बार चालीस चालीस मिनट के भी हो जाते हैं। मैं कोशिश करूँगा उन्हें कट करने की और मैं आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे सकूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद शर्मा जी की तरफ से आपको, और एक बार फिर मिलेंगे Sharmaji Technical के अगले Video में। तब तक के लिए चिपक के रहो।